Hello friends, welcome to Platinum Classes. तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्लास टेंथ Economics का चैप्टर नंबर वन Development का मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्री मार्क्स का क्वेश्चंस को। दोस्तों, यहाँ पे जितने भी क्वेश्चंस लिए गए वे सारे प्रीवियस ईयर से लिए गए और साथ ही साथ जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे बस उन्हीं को लिया गया है। तो अगर आप ये सारे क्वेश्चंस को कर लेते हैं तो बहुत ही अच्छी आपकी तैयारी हो जाएगी, ओवरऑल आपका पूरा चैप्टर का कंसेप्ट आपको समझ में आ जाएगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, explain the goals of different persons may sometimes be conflicting. Question पूछ रहा है कि अलग-अलग लोगों का अलग-अलग गोल्स होता है लाइफ में, वो दोनों गोल्स में कभी-कभी आपको कन्फ्लिक्ट हो सकता है, दोनों में अंतर हो सकता है, इसको एक्सप्लेन करना है। तो ये आप चैप्टर से इस तरह से लिख सकते हैं कि जो अलग-अलग लोग होते हैं उनकी अलग-अलग गोल्स होते हैं Development को लेकर के। जैसे कि मान के चलिए एक लड़की है, वह चाहती क्या है कि उनको फ्रीडम मिले अपने भाई के जैसा, जिस तरह से उसके भाई को फ्रीडम मिलता है उस तरह से उसे भी फ्रीडम मिले, और साथ ही साथ जो घर का काम है वो भी अगर उसका भाई साथ दे काम करने में, उसी को वह Development कहेगी, वह उसी चीज़ को कहेगी कि हाँ मेरे लिए ये Development हो चुका है। उसी तरह से एक फैक्ट्री है जहाँ पर वहाँ के जो लोग हैं, वहाँ के जो वर्कर है, वह चाहते हैं कि अगर पैसा बढ़ जाए, अगर फैक्ट्री मेरा पैसा बढ़ा देता है तो मेरे लिए वो Development कहलाएगा। वहीं अगर फैक्ट्री का मालिक है तो वह चाहता है कि पैसा अगर घटे तो वो मेरे लिए फ़ायदेमंद हो जाएगा। तो इस तरह से अलग-अलग लोगों का अलग-अलग गोल्स होता है, उसी हिसाब से वे Development को अपने तरफ से आंकते हैं। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सबसे नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, explain any three limitations of per capita income. दोस्तों पर कैपिटा इनकम होता क्या है, यानी कि किसी भी कंट्री में जो टोटल इनकम होता है उस इनकम को अगर उसके पॉपुलेशन से डिवाइड कर देते हैं तो वो हमें पर कैपिटा इनकम मिलता है, यानी कि प्रति व्यक्ति आय, एक व्यक्ति पर कितना रुपया बनता है एक पर्टिकुलर कंट्री में, एक पर्टिकुलर ईयर में, उसी को पर कैपिटा इनकम बोलते हैं। तो इसमें लिमिटेशंस क्या है, इसमें खराबी क्या है? तो सबसे पहला जो लिमिटेशन है कि जो पर कैपिटा इनकम है वो एक एवरेज मेजर है। इसका मतलब क्या हुआ कि मान के चलिए किसी व्यक्ति के पास बहुत ज़्यादा पैसा है और किसी दूसरे व्यक्ति के पास बहुत ज़्यादा कम पैसा है, इस कंडीशन में दोनों को हम ऐड करके और टू से डिवाइड करते हैं तो होता क्या है कि दोनों को इक्वल इक्वल पैसा मिल जाता है। इससे क्या हुआ कि Development का जो रेशियो है या फिर जो आप कह सकते हैं जो इनकम जो आप दिखाना चाहते हैं वो गलत दिखता है। मान अभी अगर इस तरह से अगर आप करते हैं तो दोनों को इक्वल इनकम दिख रहा है पर कैपिटा इनकम में, लेकिन यहाँ पर तो ये बहुत ज़्यादा रिच है और ये बहुत ज़्यादा पुअर है, तो इस कंडीशन में जो पर कैपिटा इनकम है बिल्कुल सटीक नहीं बैठता है। दूसरा क्या है कि increase in per capita income, income Inequality in the distribution of income may crop up. इसका मतलब क्या है कि पर कैपिटा इनकम हो सकता है कि बढ़ गया, लेकिन इसका मतलब ये भी तो हो सकता है कि जो रिच पर्सन है वो और ज़्यादा रिच हो रहा है और पुअर पर्सन और ज़्यादा कम हो रहा है। इस कंडीशन में भी तो आप कह सकते हैं कि पर कैपिटा इनकम इंक्रीज़ हुआ, लेकिन क्या पर कैपिटा इनकम इंक्रीज़ होने के बाद इस व्यक्ति का इनकम इंक्रीज़ हुआ? नहीं, इसका डिक्रीज़ हो सकता है। तो इससे हमें क्या पता चलता है कि हमें अलग-अलग लोगों का जो हम लोग एजम्पशन करते हैं कि उसका कितना इनकम हो सकता है, तो वो पर कैपिटा इनकम में बिल्कुल भी सटीक नहीं बैठता है, ठीक है। तीसरी चीज़ है कि average income is undoubtedly useful comparison but it does not tell us how income is distributed among people in a country, it may hide disparities. आपके लिए एवरेज इनकम बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि पता चलता है कि एक बार में आप बता सकते हैं कि कितने लोगों के पास कितना पैसा है, इस टाइप का निकाल सकते हैं। लेकिन यह आपको किस तरह से पैसों का डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है उसके बारे में कोई जानकारी नहीं देता है। तो इससे क्या होगा, डिस्पैरिटीज़ होगा, इससे आप अच्छे से नहीं बता सकते हैं कि हाँ भाई ये जो बंदा है उसके पास पैसा कम है या फिर उसके पास डेवलपमेंट मेरे को ज़्यादा करना चाहिए। तो इस तरह के कंडीशन आप पर कैपिटा इनकम में नहीं देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, mention in brief the factors which are important goals in our life. तो हमारे लाइफ में क्या-क्या गोल्स रहते हैं, क्या-क्या हम लोगों को फैक्टर्स है, उसके बारे में आपको बताना है। तो सबसे पहला हो जाएगा कि बिसाइड that जो रेगुलर वर्क होता है, हम लोगों को जो सैलरी चाहिए, उसके अलावा हम लोगों को अलग-अलग चीज़ों का डिज़ायर होता है। आपके मन में होता है कि हाँ भैया मेरे को सैलरी मिलेगा तब मैं इस ऑफिस में जाऊंगा, वो तो चाहिए ही, उसके अलावा अलग-अलग गोल्स क्या होता है। सबसे पहला हो गया आपका इक्वल ट्रीटमेंट हो गया सोसाइटी में, यानी सोसाइटी में आपको इक्वली ट्रीट करे, लोग आपके साथ भेदभाव नहीं करें, ये भी आपके लिए एक गोल हो गया। दूसरा हो गया आपको फ्रीडम चाहिए, सिक्योरिटी चाहिए, रिस्पेक्ट फॉर अदर्स चाहिए, इतना सा चीज़ आपको चाहिए। और चौथा चीज़ हो गया कि दे डोंट एक्सपेक्ट डिस्क्रिमिनेशन, किसी तरह का भेदभाव नहीं होना चाहिए। इस तरह के आपके अंदर लाइफ होता है, गोल सॉरी गोल होता है आपके लाइफ में। तो इस तरह से आप देख सकते हैं। आई होप कि आप लोगों को सारे क्वेश्चंस समझ में आ रहे होंगे। अगर आ रहे हैं तो एक लाइक करके ज़रूर मुझे बताइए। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फोर। क्वेश्चन नंबर फोर है, explain the terms average income and national income. ये दो टर्म दिया गया है, एवरेज इनकम और नेशनल इनकम, दोनों होता क्या है। तो एवरेज इनकम क्या होता है, total income of a country divided by its population, it is known as per capita income. इसे ही एवरेज इनकम कहते हैं। अभी आपको मैंने इसके लिमिटेशंस के बारे में बताया था, आप उसके बारे में अच्छे से एक्सप्लेन भी कर सकते हैं कि एवरेज इनकम क्या हो गया, एक कंट्री का जितना इनकम होगा उसके पूरे पॉपुलेशन से डिवाइड कर देंगे, उसे ही हम एवरेज इनकम कहेंगे या पर कैपिटा इनकम कहेंगे।
दूसरा चीज़ है नेशनल इनकम। नेशनल इनकम क्या होता है? It is the sum of total of value of all the final goods and services produced within the country and income from foreign factors. यानी कि किसी कंट्री में जितना कम आमदनी हुआ, एक पर्टिकुलर जो कंट्री है उसके अंदर इनकम का सोर्स कितना हुआ, कितना आमदनी हुआ, कितना पैसा आया, अपने कंट्री में तो पैसा ही है, साथ ही साथ फॉरेन फैक्टर्स बाहर से भी अगर कमा करके अगर अपने देश में ला रहे हैं तो वो भी आपका नेशनल इनकम में कहलाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है human development is the essence of social development. यानी कि ह्यूमन डेवलपमेंट होगा तभी आप कह सकेंगे सोशल डेवलपमेंट। इसको आपको एक्सप्लेन करना है। सबसे पहला हो गया कि जो ह्यूमन डेवलपमेंट होता है वो फोकस करता है पीपल पे, यानी कि ऐसा डेवलपमेंट हो जिसमें जो क्वालिटी ऑफ लिविंग हो उसको डेवलप करने के हम लोग चाहते हैं, ठीक है। दूसरा चीज़ क्या हो गया, it is concerned with well being of people, their needs, choices and desire. ये किस चीज़ पे कंसर्न करता है ह्यूमन डेवलपमेंट? वह देखता है कि किसी व्यक्ति के पास क्या उसकी ज़रूरत है, क्या उसके चॉइसेस है, क्या उसके सपने हैं, क्या उसके डिज़ायर है, उस चीज़ पे ह्यूमन डेवलपमेंट ध्यान देता है। तीसरी चीज़ हो गया कि ये आपके चॉइसेस को और बढ़ाता है और आपकी जो वे ऑफ लिविंग है उसको और भी अच्छे से अच्छा बनाना चाहता है, ठीक है। आपकी जो लाइफ है उस लाइफ को और हेल्दी बनाना चाहता है, एजुकेशन बढ़ाना चाहता है, इंफॉर्मेशन, नॉलेज, ये सारी चीज़ आपको दे करके क्वालिटी लाइफ देना चाहेगा, उसे ही हम क्या कहेंगे ह्यूमन डेवलपमेंट। क्योंकि व्यक्ति का डेवलपमेंट हो रहा है, यहाँ किसी नेशन का डेवलपमेंट तो बाद में हो रहा है, पहले आपका डेवलपमेंट होगा उसके बाद वो नेशन का डेवलपमेंट होगा। ह्यूमन डेवलपमेंट क्या होता है, फोकस करता है वो आपका बेसिक चॉइसेस पर। आज आपको कार खरीदने का शौक है और उस कार खरीदने के लिए आप क्या करते हैं, आप कितनी मेहनत करते हैं, आपके अंदर क्या क्वालिटीज़ आता है, सारी चीज़ ह्यूमन डेवलपमेंट में आ जाती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, ex compare India and Sri Lanka on the basis of any three indicators of human development index for 2004। Human development index जो 2004 में आया था उसके ले करके आपको कंपेयर करना है इंडिया और श्रीलंका में किसी तीन फैक्टर पे। तो सबसे पहला फैक्टर हो गया द लाइफ एक्सपेक्टेंसी. इसका मतलब क्या हो गया कि कितने लोग जन्म लेते हैं और कितने लोग मरते हैं, उसकी जो रेशियो हो गया उसी को कहते हैं लाइफ एक्सपेक्टेंसी। यानी यहाँ पर देखिए जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है श्रीलंका का है वो 74 है और इंडिया का 64, यानी कि यहाँ पर एवरेज इंडिया में लोग 64 साल तक जीते हैं और श्रीलंका में 74 ईयर्स तक जीते हैं, एवरेज के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। दूसरी चीज़ हो गया लिटरेसी रेट। उसमें क्या था कि श्रीलंका के पास high as comparison to India, Sri Lanka के पास जो एजुकेशन रेट है, जो लिटरेसी रेट है वो क्या है, ज़्यादा है, 91% है और इंडिया के पास 64% है, ठीक है। ये 2004 का एच डी आई इंडेक्स की तरह आपको बताया जा रहा है। तीसरी चीज़ है ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो। ये क्या है कि इसमें जो था इंडिया का 60 था और it was 69 in Sri Lanka, it was इन 2004। तो श्रीलंका में 69 था और इंडिया का 60 था, ठीक है। ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो क्या होता है कि जो बच्चे स्कूल में कितना दाखिला लिए उसे ही कहते हैं इनरोलमेंट रेशियो, ठीक है। तीनों रेशियो के बारे में समझ लीजिए और उसके बारे में कंपैरिजन भी याद रखिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, why is literacy essential for the economic development of a country. Literacy क्यों ज़रूरी होती है economic development of a country के लिए? कंट्री के डेवलपमेंट के लिए लिटरेसी, साक्षरता यानी पढ़ाई लिखाई क्यों ज़रूरी है? तो पढ़ाई लिखाई से तो सभी को, को पता है कि आप क्यों पढ़ रहे हैं, मैं क्यों पढ़ रहा हूँ, उससे फ़ायदा क्या है? तो उससे क्या होगा कि जो रिसोर्स है, ह्यूमन रिसोर्स है, उसको हम और भी इन्हेंस कर सकते हैं। हम लोग खुद एक रिसोर्स है, उसको और भी अच्छा कैसे बना सकते हैं? बाय लिटरेसी। पढ़ेंगे, हमारे अंदर जो क्वालिटी डेवलप होगा उससे हम और भी नई नई रिसोर्स को खोज सकते हैं, उसको और भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। If Japan is developed country the whole credit goes to the good human resources of that country. आप अगर कहते हैं जापान एक डेवलप्ड कंट्री है तो किस तरह से कहेंगे? सबसे पहले तो वहाँ के लोग डेवलप्ड है, यानी कि अगर वहाँ के लोग आपके लिटरेट है, पढ़े लिखे हैं, तो पढ़े लिखे हैं तो उनके पास कैपेबिलिटी है, उनके पास नए नए स्किल्स है, उसको ले करके वो अपने देश को डेवलपमेंट कर सकते हैं। Through literacy we can remove the shortage of skilled labour. जो स्किल्ड लेबर है उस चीज़ की जो हम लोग पास शॉर्टेज हो गई है, मान के चलिए आपको कोई काम करना है, उस काम के लिए अगर आपको कोई फैक्ट्री चलाना है उसमें कोई स्किल्ड लेबर चाहिए, अगर पढ़ेंगे लिखेंगे नहीं, उनको नॉलेज नहीं होगा उस मशीन के बारे में, तो आप उस मशीन को चलाने में आपको टाइम लगेगा। इसीलिए क्या होता है, पढ़ लिटरेसी जितना ज़्यादा बढ़ेगा उतना स्किल बढ़ेगा, और स्किल बढ़ने की वजह से क्या होगा, आप आसानी से डेवलपमेंट में अपना योगदान दे सकते हैं। तो दोस्तों आई होप कि आप लोगों को ये सारे क्वेश्चंस बहुत ही आसानी से समझ में आ गया होगा, और अगर नहीं भी आया होगा तो एक बार आप इसको रिवाइंड करके देख लीजिए, बहुत ही अच्छे से क्लियर से मैंने आपको इसको समझाया हूँ। तो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you and have a nice day.